Hello everyone, good morning and welcome to Infinity Learn by Shri Chaitanya. तो बेटा आपका जो ये सेवन डेज चैलेंज है इसमें आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे dengue और chikungunya के बारे में, राइट। ये जो dengue and chikungunya है बेसिकली ये हमारी क्लास ट्वेल्थ में human health and disease का अब आपका एक टॉपिक ऐड हो गया है। पहले आपकी एनसीईआरटी में इनका नेम मेंशन था बट इनके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन नहीं गिवन थी। बट अब एनएमसी ने जो आपका नीट का सिलेबस रिलीज किया है उसमें आपका ये dengue and chikungunya भी मेंशन किया गया है। तो और डिजीज की तरह जैसे आपका टाइफॉइड था, मलेरिया था, इसकी तरह हमें dengue and chikungunya को भी पढ़ना पड़ेगा कि इसका कॉजेटिव एजेंट क्या है, इसकी लाइफ साइकिल क्या है, इसका हम ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं, डायग्नोस्टिक टेस्ट क्या है और प्रिवेंटिव मेजर्स क्या है। तो ये सारी चीजें हम किस में डिस्कस करेंगे, आपके dengue and chikungunya में करेंगे, right. Good morning Muskan, good morning Samrat. Okay, तो ये जो दो डिजीज है बेटा आज के टाइम में अगर हम अभी रिसेंट टाइम की बात करें तो ये तो काफी ज्यादा पॉपुलर भी है, है ना। जैसे आपका रेनी सीजन आता है हमें बहुत सारे केसेस सुनने में आते हैं कि dengue फैल रहा है, chikungunya फैल रहा है। तो बेसिकली ये जो आपकी डिजीज है ये आपके रेनी सीजन में एज वेल एज जो अभी हमारा टाइम पीरियड चल रहा है इसमें आपके काफी ज्यादा ट्रांसमिटेड डिजीज है। ये सबसे ज्यादा इस टाइम पे यही डिजीज आपको मिलती है। इतना आपको मलेरिया सुनाई नहीं देगा जितना आपको dengue and chikungunya सुनाई देगा। तो ये हमें अपनी नीट के लिए तो पढ़ना ही है, एज वेल एज हमें इसके लिए अवेयरनेस भी क्रिएट करना है, राइट। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। नोट्स के लिए आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, नोट्स जो भी हम क्लास में आपको पढ़ाएंगे सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे। ये आपके एनसीईआरटी में नहीं है, I know, तो आपके पास नोट्स आ जाएंगे, नोट्स का आपको टेंशन नहीं लेना है, केवल आपको क्या करना है, इसको समझना है। देखो बहुत सिंपल सी डिजीज है, है ना, है तो दोनों डिजीज बहुत सिंपल सी, बस हमें थोड़ा सा ध्यान से इन्हें पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले अगर हम बात करें अपनी फर्स्ट डिजीज की, जिसको आप क्या बोलते हो, dengue बोलते हो, या फिर आप इसे क्या बोलते हो, dengue भी बोलते हो, राइट। इंग्लिश में अगर आप इसे बोलते हो तो dengue बोलते हो। तो अगर आप सबसे पहले अपनी dengue डिजीज की बात करो तो हम सबको पता है ये जो डिजीज है ये किसकी वजह से होती है, आपके वायरस की वजह से होती है। ये कैसी डिजीज का एग्जाम्पल है, that is the example of the viral disease. सबसे पहला पॉइंट तो हमें ये पता होना चाहिए कि ये बैक्टीरियल डिजीज है, वायरल डिजीज है, प्रोटोजोअन डिजीज है या फंगल डिजीज है। तो चाहे आप dengue की बात करो, चाहे आप chikungunya की बात करो, दोनों ही कैसे डिजीज है आपकी, दोनों ही वायरल डिजीज है, राइट।
एंड हमने कहा वायरस के थ्रू हो रही है। एंड अगर आप यहाँ पे अपने वेक्टर की बात करो तो आपका वेक्टर कौन सा होता है बेटा? यहाँ पे आपका अगर वेक्टर की बात करो तो that is your Aedes aegypti mosquito, right. यहाँ पे आपका जो वेक्टर होगा वो कौन सा होगा? फीमेल एडीज मॉस्किटो होगा। मलेरिया में जो आपका वेक्टर था वो क्या था? फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो था। बट dengue का जो आपका वेक्टर है वो क्या है? आपका फीमेल एडीज मॉस्किटो है। तो पहला पॉइंट वायरल डिजीज है और दूसरा पॉइंट इसका जो वेक्टर है वो कौन सा है आपका? That is the female Aedes mosquito, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो dengue के मॉस्किटो होते हैं, ये जो आपके एडीज मॉस्किटो होते हैं, ये आपके कौन से टाइम में ज्यादा एक्टिव रहते हैं, कौन से टाइम में आपको बाइट करते हैं? बेसिकली ये आपके एक्टिव रहते हैं डे टाइम में, इसीलिए डे टाइम में हमें ज्यादा प्रिकॉशन लेना पड़ता है। ये जो आपके मॉस्किटोज है ये आपके कौन से टाइम में सबसे ज्यादा एक्टिव रहेंगे? आपके डे टाइम में एक्टिव रहेंगे। ये बेसिकली आपको डे टाइम में ही बाइट करते हैं। तो सेकेंड चीज क्या हो गई कि ये कौन से टाइम में एक्टिव है? ये आपके डे टाइम में एक्टिव है। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका कितने टाइम बाद अपने इफेक्ट को शो करता है? अगर आपको dengue वायरस वाले मॉस्किटो ने काटा तो ये कितने टाइम बाद अपने सिम्टम्स को शो करेगा? आपका सिक्स टू टेन डेज के बाद ये आपके सिम्टम्स को शो करता है। बेसिकली जब धीरे धीरे फीवर आता है तो डॉक्टर उसी टाइम पे आपका dengue का टेस्ट नहीं करता है, वो कुछ टाइम आपको वेट करने को बोलता है कि आप कुछ टाइम वेट करिए, क्योंकि ये आपका एकदम इमीडिएट आपका इफेक्ट को शो नहीं करता है। ये आपका ऑल एट अराउंड सिक्स टू आपके यहाँ पे टेन डेज लेता है, जिस ये क्या है बेसिकली आपका पीरियड है जिसमें ये अपने सिम्टम्स को क्या करेगा, डेवलप करेगा, राइट। एडिशन आपका क्वेश्चन हमें समझ नहीं आया। ओके, अब अगर हम dengue फीवर की बात करें बेटा, तो हमने बोला आपका dengue वायरस था, एडीज मॉस्किटो की हेल्प से ये आपका स्प्रेड कर रहा था। इसकी वजह से जो बेसिकली फीवर आपका आता है उसको हम इन जनरल आपका dengue फीवर बोल देते हैं, राइट। यहाँ पे जो आपका फीवर है ये आपका बेसिकली क्या है, it will contain four different type of the serotypes. जो आपके dengue फीवर के लिए जो आपका जो आपका वायरस रिस्पॉन्सिबल है, इसके क्या होते हैं बेटा, आपके फोर डिफरेंट सीरोटाइप होते हैं। सीरोटाइप का मतलब क्या है, फोर डिफरेंट वेरिएंट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। ये क्या करते हैं, जब आपकी बॉडी में एंटर करेंगे तो आपकी बॉडी इनके लिए क्या करेगी, एंटीबॉडीज बनाएगी। तो यहाँ पे फोर डिफरेंट सीरोटाइप्स हैं, तो आपकी बॉडी में जो एंटीबॉडीज बन रही है वो भी क्या होंगी, आपकी डिसिमिलर होंगी, वो भी आपकी सेम टाइप की एंटीबॉडीज नहीं होंगी, ठीक है।
बेटा जो आपका एडीज मॉस्किटो है, यस that will, जो आपका फीमेल एडीज मॉस्किटो है वो यस आपका केवल ह्यूमन ब्लड पे ही फीड करेगा। ओके, चलिए इसके अलावा अगर हम इसकी लाइफ साइकिल की बात करें, अच्छा बेटा ये पॉइंट तो हम सबको क्लियर होगा ना, चाहे आपका मलेरिया हो, चाहे आपका dengue हो, चाहे आपका chikungunya हो, जो आपका वेक्टर है वो हमेशा कौन सा मॉस्किटो होगा? फीमेल मॉस्किटो होगा। हमेशा वेक्टर की तरह कौन बिहेव करता है? आपका फीमेल मॉस्किटो करती है। क्यों? क्योंकि उसको एग ले करने हैं, तो वो हमेशा क्या करेगी? आपका वेक्टर की तरह बिहेव करेगी। अगर आप मेल मॉस्किटो की बात करो तो वो कभी भी आपका ह्यूमन पे फीड नहीं करता है। जो मेल मॉस्किटो है वो प्लांट पे डिपेंडेंट होता है, उसके नेक्टर पे डिपेंडेंट होता है फॉर एच फूड। तो ये चीज सब लोग याद रखना, चाहे मलेरिया हो, चाहे dengue हो, चाहे आपका chikungunya हो, ये सारे जो आपके मॉस्किटोज है वो कौन से मॉस्किटोज है आपके? They are the female mosquitoes. क्यों? क्योंकि उनको क्या करना है? एग ले करना है। ठीक है, गुड मॉर्निंग मानसी। ओके चलिए अब अगर हम इसकी लाइफ साइकिल की बात करें कि जो आपका ये dengue वायरस है, आपका यहाँ पे क्या क्या आपकी लाइफ साइकिल आएगी, पूरे आपका फेजेस यहाँ पे क्या आएगी, तो बेटा अगर आप अपनी लाइफ साइकिल की बात करो तो जो आपका एडीज मॉस्किटो है, इसका जो वेक्टर है, इसमें आपकी फोर आपको यहाँ पे स्टेजेस मिलेगी। पहला आपको मिलेगा एग वाला स्टेज, सेकेंड आपको यहाँ पे मिलेगा लार्वा, थर्ड आपको मिलेगा प्यूपा, एंड जो आपका फोर्थ स्टेज होगा वो क्या मिलेगा आपको? एडल्ट मिलेगा। एडीज मॉस्किटो की लाइफ साइकिल में आपको फोर स्टेजेस मिलेगी। ये मतलब मेटामॉर्फोसिस करेगी। आपने ये ऑर्थ्रोपोडा में पढ़ा होगा कि जो आपके मॉस्किटोज होते हैं वो क्या कैसा डेवलपमेंट शो करते हैं, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट शो करते हैं। इनमें क्या प्रेजेंट होता है? लार्वा प्रेजेंट होता है, राइट। तो यहाँ पे कौन कौन सी स्टेजेस होंगी? पहला, सबसे पहला आपका एग होगा। एग डेवलप करके क्या बनाएगा आपका? आ, वो आपका लार्वा बनाएगा। लार्वा डेवलप करके आपका प्यूपा बनाएगा, और जो प्यूपा है वो आपका डेवलप करके क्या बनाएगा? एडल्ट मॉस्किटो बनाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो पूरा टाइम होता है, जो इसकी पूरी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए टाइम पीरियड चाहिए, वो कितना है आपका यहाँ पे? That is eight to ten days. यहाँ पे टोटल जो आपका टाइम पीरियड चाहिए वो कितना चाहिए आपका? That is eight to ten days, जो आपकी फीमेल मॉस्किटो की लाइफ साइकिल है, right. How human blood will affect the egg development? क्या प्रेजेंट होता है बेटा? हमारे ब्लड में नरिशमेंट मिलेगा ना, हमारे ब्लड में न्यूट्रिएंट्स मिलेगा, जो जो उसकी नरिशमेंट के लिए आपका रिक्वायरमेंट है वो सारी चीजें तो आपके ब्लड में है ना ऑलरेडी, क्योंकि हमारे ब्लड में क्या प्रेजेंट होता है? एब्जॉर्ब फूड मटेरियल प्रेजेंट होता है। इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन हो गया, वो पूरा आपके ब्लड में आ गया, तो उसको तो वो डायरेक्ट सोर्स मिल रहा है ना आपका खाने का, राइट। उसको डाइजेशन नहीं करना पड़ रहा है, वो डायरेक्टली क्या कर रहा है? एब्जॉर्ब फूड मटेरियल को आपका ले रहा है अपने होस्ट से। ठीक है, चलिए अब अगर हम अपनी सबसे पहली स्टेज की बात करें जो क्या है आपकी, दैट इज द एग। पहली स्टेज क्या है आपकी, एग है। एग हम सबको पता है बेटा कि जो मॉस्किटोज होते हैं, जनरली क्या बोला जाता है, अभी जैसे dengue फैल रहा है, chikungunya फैल रहा है, तो ना बहुत सारी अनाउंसमेंट्स आप लोगों को सुनाई देती है। क्या बोला जाता है, बहुत सारी अनाउंसमेंट्स आती है, बहुत सारे एड्स आते हैं न्यूज़पेपर्स में, टीवी में। क्या बोला जाता है कि अपने आसपास जो भी आपका घर का एरिया है, जो आपका घर है, बालकनी है, या बेसिकली कूलर्स यूज करते हैं, जो वाटर कूलर्स यूज करते हैं, या जो भी आपके आसपास का एरिया है, जनरली क्या बोला जाता है कि वाटर कभी भी कलेक्ट नहीं होना चाहिए, वाटर कभी भी इकट्ठा नहीं होना चाहिए। ऐसा क्यों बोला जाता है? बिकॉज ये जो मॉस्किटो है ये अपने एग्स को कहाँ ले करता है, वाटर में ले करता है। इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है, अगर वाटर नहीं होगा तो मॉस्किटो अपने एग्स को ले नहीं कर सकता। तो इसीलिए हमेशा बोला जाता है कि अपने आसपास सराउंडिंग में कभी भी पानी इकट्ठा नहीं होना चाहिए, राइट। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि ये जो मॉस्किटो है ये अपने एग्स को कहाँ ले करेगा, आपके वाटर में ले करेगा। एंड यहाँ पे बेसिकली आपके क्या होंगे, एक टाइम में जो आपका मॉस्किटो है वो आपके 100 एग्स को ले करता है। एट अ टाइम जो मॉस्किटो है वो कितने एग्स को ले कर रहा है, आपको ऑलमोस्ट 100 एग्स को ले कर रहा है, राइट। एंड ये जो एग्स है, अगर आपने हायर टेम्परेचर भी प्रोवाइड करवा दिया, अगर वहां पे ज्यादा वाटर नहीं है, अगर वहां पे थोड़ी स्कैरसिटी भी हो गई वाटर की, तो ये जो आपके एग्स है ये कितने टाइम तक आपका सरवाइव कर सकते हैं, they can survive up to 8 months. वो कितने टाइम तक आपके सरवाइव कर सकते हैं ऐसी कंडीशन में, 8 मंथ्स तक सरवाइव कर सकते हैं, ठीक है। यस, 100 एग्स और कब तक सरवाइव कर सकते हैं आपके, 8 मंथ्स तक सरवाइव कर सकते हैं, ठीक है। हाय सलोनी, गुड मॉर्निंग बेटा। एंड इसके अलावा हम, हमने देखो ये क्या है, पढ़ने के लिए बहुत ज्यादा इजी टॉपिक है। क्यों इजी टॉपिक है? बिकॉज ये आपके सराउंडिंग की आप बात कर रहे हो, ये अपने आसपास की आप बात कर रहे हो, तो यहाँ पे कोरिलेट आप ज्यादा अच्छे से कर सकते हो, राइट। तो ये तो आपने किसके बारे में पढ़ा, मॉस्किटो के एग्स के बारे में पढ़ा। अब ये जो एग्स है ये किसमें कन्वर्ट होते हैं, आपके लार्वा में कन्वर्ट होते हैं। आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखनी पड़ेगी, जो आपका एग्स का कन्वर्जन होता है लार्वा में, ये कन्वर्जन केवल कब पॉसिबल हो पाता है, जब वहां पे क्या होगा, वाटर लेवल सफिशिएंट होगा। जब वहां पे पानी सफिशिएंट अमाउंट में प्रेजेंट होगा तभी आपके जो मॉस्किटो के एग है वो किसमें कन्वर्ट हो पाएंगे, लार्वा में कन्वर्ट हो पाएंगे। नहीं तो वो आपके 8 मंथ तक एज इट इज भी प्रेजेंट हो सकते हैं। तो आपके लार्वा के फॉर्मेशन के लिए अगेन आपको किसका रिक्वायरमेंट है, पानी का रिक्वायरमेंट है, ठीक है।
ये पानी का रिक्वायरमेंट क्यों होता है, यहाँ पे क्यों आपका पानी लगेगा? बिकॉज ये जो आपके लार्वा एंड प्यूपा है ये आपका किसके ऊपर फीड करते हैं? जो पानी में आपके बैक्टीरिया है, जो आपके एक्वेटिक बैक्टीरिया है, ये आपके उनके ऊपर फीड करेंगे। दैट्स वाई इनको किसका रिक्वायरमेंट है? वाटर का रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी सबको क्लियर होगा कि मॉस्किटो के एग आपके लार्वा में केवल कब कन्वर्ट होंगे? जब वहां पे वाटर लेवल सफिशिएंट अमाउंट में प्रेजेंट है, राइट। और ये जो लार्वा है ये आपका किस पे कंज्यूम करेगा? It will consume upon the aquatic bacteria, right. Then ये लार्वा किस में कन्वर्ट हो जाएगा? प्यूपा में कन्वर्ट हो जाएगा। अब अगर आप प्यूपा की बात करो, ये थर्ड स्टेज है आपके मॉस्किटो की लाइफ साइकिल की। यहाँ पे बेसिकली आपका प्यूपा क्या है, आपका ये ग्रो करता रहेगा। कब तक ग्रो करता रहेगा? जब तक कि आपका जो वो काइटिनस एक्सोस्केलेटन था, जो मॉल्टिंग थी, मॉल्टिंग तो आई होप सबको टर्म क्लियर होगा, मॉल्टिंग आपने कॉकरोच में भी पढ़ी होगी बेटा। यहाँ पे क्या होती है बेसिकली आपकी मॉल्टिंग होती है। मॉल्टिंग का मतलब क्या होता है? Shedding of the chitinous exoskeleton. तो ये प्यूपा आपका तब तक ग्रो करता रहता है जब तक कि उसका पुराना एक्सोस्केलेटन कंप्लीटली शेड आउट ना हो जाए, तब ये आपका किस में कन्वर्ट हो जाएगा? एडल्ट मॉस्किटो में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। तो ये आपकी थर्ड स्टेज थी, that is the pupa. Now अब अगर आप अपनी फोर्थ स्टेज की बात करो तो फोर्थ स्टेज क्या है आपकी यहाँ पे? That is the adult mosquito. Adult mosquito किसके ऊपर फीड करेगा? हमने कहा अगर फीमेल है तो फीमेल आपका फीड करेगी ह्यूमन एंड एनिमल्स पे, एंड अगर मेल है तो मेल किस पे आपका फीड करता है? It will feed upon the nectar of the plant, है ना। अगर फीमेल है तो वो आपका ब्लड पे uh, आपका वर्क करेगी, वो आपका ब्लड पे फीड अप करेगी। और अगर आपका मेल मॉस्किटो है तो वो आपका किस पे फीड करता है? आपके प्लांट के नेक्टर्स पे फीड करता है, राइट। देन आपका जो फीमेल मॉस्किटो है वो कौन सी जगह को सर्च करेगी? वापस से पानी वाली जगह को सर्च करेगी, क्योंकि उसको क्या करने हैं? एग को ले करना है, राइट। उसके डेवलपमेंट में किसका रिक्वायरमेंट है? वाटर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है। सो, आपका जो एडी, जो एडीज मॉस्किटो है ये क्या करती है बेसिकली आपका किसको अटैक करती है? ह्यूमंस को ज्यादा अटैक करती है। किसी स्टूडेंट ने अभी क्वेश्चन पूछा था, राइट, कि क्या ये केवल ह्यूमन को ही अटैक करती है, क्या ये केवल ह्यूमन के ब्लड पे ही फीड करती है? तो बेटा ये आपके और एनिमल्स के ब्लड पे भी फीड कर सकती है, लेकिन इसकी जो प्रेफरेबल चॉइस होती है, जो इसका फर्स्ट प्रायोरिटी होता है, वो क्या होगा? आपका ह्यूमन का ब्लड होगा। क्योंकि हम सबको पता है आपके और एनिमल्स के कंपैरिजन में सबसे ज्यादा जो एडवांस फॉर्म है वो किसकी है? आपकी ह्यूमन की है। जो सबसे ज्यादा आपका एडवांस डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन होगा वो किसके अंदर होगा? ह्यूमंस के अंदर होगा। सो दैट्स वाई ये किसको ज्यादा प्रेफर करती है? ह्यूमन के ब्लड को ज्यादा प्रेफर करती है, राइट।
सो बेसिकली ये क्या थी आपकी यहाँ पे, they were the four stages of the mosquito life cycle, egg, larva, pupa and the adult. I hope ये चारों लाइफ साइकिल आपको क्लास में या-, याद हो गई होंगी। ज्यादा यहाँ पे कुछ कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, बस उनके कुछ फीचर्स बता दिए गए हैं, कुछ आपके पॉइंट्स बता दिए गए हैं, इससे ज्यादा डिटेल में आपको नहीं जाना है, राइट। ओके, नाउ आपने पॉजिटिव एजेंट का बात कर दिया, आपने पॉजिटिव एजेंट की बात कर दी, आपने वेक्टर की बात कर दी। अब इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, आपको dengue में क्या-क्या सिम्टम्स दिखाई देंगे? तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि क्या-क्या होगा। हाई फीवर आएगा, बहुत आपको तेज फीवर आता है यहाँ पे, राइट। इसके अलावा मसल एंड जॉइंट में पेन होता है आपका। बेसिकली क्या होता है, आपने dengue को आप एक और नेम से जानते हो ना, कोई बता सकता है हमें चैट बॉक्स में कि आपका dengue का अदर नेम क्या है? आप ना एक और नाम से जानते हो dengue को। नो बेटा, that is not required here. Reproduction mating, that is not required here in its life cycle. हाँ, तो dengue का कोई और नाम बता सकता है? जनरली एक और नाम से आप dengue फीवर को जानते हो। आ, क्या रिपीट करना है सलोनी? कोई बता सकता है dengue का कुछ और भी नाम है? आपने एक फीवर सुना होगा, बोन ब्रेकिंग फीवर सुना है? मे बी आप लोगों ने सुना होगा बोन ब्रेकिंग फीवर, राइट। जो आपका dengue है बेटा, यहाँ पे क्या होता है, एक तो आपको हाई फीवर आएगा, एज वेल एज यहाँ पे क्या होती है, जो आपकी मसल्स हैं, जो आपके जॉइंट्स हैं, वहां पे क्या होता है, आपका पेन होता है, काफी तेज पेन आपको उठता है, एज वेल एज वॉमिटिंग होगी। स्किन में क्या दिखते हैं आपको, रेड कलर के रैशेस आपको दिखते हैं। एंड आपके क्या होता है, बेसिकली आईज को भी अफेक्ट करता है, आईज में भी क्या होने लगता है, पेन होने लगता है, हेडेक होगा। एंड इसके अलावा क्या हो सकती है, समटाइम्स कुछ पीपल में क्या हो सकती है, ब्लीडिंग भी हो सकती है। तो ये क्या है आपके, they are the common symptoms for the dengue fever. ये आपके dengue फीवर के लिए क्या है, आपके कुछ कॉमन सिम्टम्स है, वही सारी चीजें आपको यहाँ पे लिखी हुई भी है, ठीक है, कि आपका ब्लीडिंग हो सकता है, नोजिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, हाई फीवर हो सकता है, सारे आपको हमने, अ, मेंशन कर दिए, ठीक है। नाउ अब अगर हम डायग्नोसिस की बात करें कि dengue फीवर को आप कैसे डायग्नोस कर सकते हो, कैसे आप पता लगा सकते हो कि भाई इसको ये dengue फीवर है, तो ये डायग्नोसिस कैसे किया जा सकता है, तो बहुत इजी है, आप सबने सुना होगा इसके बारे में। तो आप बेसिकली क्या करते हो, टेस्ट करते हो, है ना। आप क्या करते हो यहाँ पे, टेस्ट करते हो, राइट। आप बेसिकली यहाँ पे क्या करोगे, dengue वायरस के लिए आप क्या यूज करते हो, ब्लड टेस्ट आप यूज करोगे।
जिसमें आप किसको चेक करते हो, आपकी एक तो ब्लड सेल्स के काउंट को चेक करते हो और स्पेशली आप यहाँ पे जो चेक करोगे वो किसको चेक करोगे, अपनी ब्लड प्लेटलेट्स को करोगे। यहाँ पे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका क्राइटेरिया होता है ब्लड में चेक करने का, वो क्या होती है आपकी यहाँ पे, they are the blood platelets. कोई बता सकता है कि प्लेटलेट्स को क्यों चेक किया जाता है, क्यों dengue फीवर में आप बोलते हो कि प्लेटलेट्स कम हो जाती है? जनरली यही तो बोला जाता है कि अगर किसी पर्सन को dengue है, अगर किसी को dengue फीवर हो गया है तो वहां पे उसकी जो ब्लड प्लेटलेट्स है वो आपकी डिक्रीज हो जाती है। तो कोई इसका रीजन बता सकता है कि ऐसा क्यों होता होगा? कोई भी इसका रीजन बता सकता है कि ऐसा क्यों होता होगा? क्यों dengue फीवर आपको इस, आपकी स्पेशली ब्लड प्लेटलेट्स को अफेक्ट करती है, क्यों इसकी वजह से आपकी ब्लड प्लेटलेट्स डिक्रीज हो जाती है? चलिए हम बता देते हैं। जनरली क्या करता है जो आपका dengue वायरस है वो आपकी किसको अफेक्ट करता है, बोन मैरो को करता है, ठीक है। ये किसको अफेक्ट करता है, एक तो फर्स्ट आपका किसको अफेक्ट करेगा, बोन मैरो को करेगा। बोन मैरो हम सबको पता है कि क्या है बेसिकली आपका, that is the site of the formation of your blood cells. जो आपकी प्लेटलेट्स है वो तो स्पेशली आपकी केवल कहाँ बनेगी, बोन मैरो के अंदर बनेगी। तो अगर आपकी बोन मैरो ही नहीं है तो आपका प्लेटलेट्स कैसे बनेगा, है ना। अगर वो अफेक्ट हो गया तो आपका प्लेटलेट्स कैसे बनेगा, नया प्लेटलेट्स कैसे बनेगा। और यस एज वेल एज ये क्या करता है, आपकी प्लेटलेट्स को रप्चर भी कर देता है। तो यहाँ पे दोनों फैक्टर आपके आते हैं। तो याद रखना dengue फीवर में हमेशा क्या होती है, प्लेटलेट्स का काउंट आपका डिक्रीज होने लगता है। जो आपका 1.5 टू 2 लैक्स प्लेटलेट आपके जो ब्लड में प्रेजेंट होती है वो डिक्रीज होके कहां तक आ जाती है, आपकी 20,000 तक आ जाती है, ठीक है। तो ये क्या थे आपके यहाँ पे, this is the diagnosis of your dengue fever. Now अगर हम ट्रीटमेंट की बात करें तो अगर आप ट्रीटमेंट में देखो तो बेटा डॉक्टर क्या बोलते हैं, अगर सपोज किसी को dengue फीवर है तो बोला जाता है कि आप हाइड्रेटेड रहो, राइट, आप क्या पी, आप पानी पीते रहो, ज्यादा से ज्यादा पानी ड्रिंक करो। एज वेल एज क्या बोला जाता है कि आप कुछ टाइम रेस्ट लो, क्योंकि हमने बोला ये आपके जॉइंट्स को भी अफेक्ट कर रहा है, आपकी बोन्स को भी अफेक्ट कर रहा है, एज वेल एज मसल्स को भी कर रहा है, तो वीकनेस आएगी तो ऑब्वियस सी चीज है बेड रेस्ट तो बोला ही जाएगा। एंड इसके अलावा आप यहाँ पे क्या देते हो, आप दवाई देते हो जो कौन सी आपकी, दैट इज योर एसिटामिनोफेन, ठीक है। आप यहाँ पे एक अपनी दवाई देते हो पेन को रिलीव करने के लिए, that is that is your aceto acetaminophen, ठीक है।
एंड एज सच अगर हम इसके प्रॉपर ट्रीटमेंट की बात करें तो आज के टाइम में इसका एज सच कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, ठीक है। आपका यहाँ पे एज सच कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है। तो आपका यहाँ पे बेसिकली क्या दिया जाता है, आपके पेन को कम करने के लिए क्या यूज की जाती है, जनरली जो फीवर में आपको दवाई दी जाती है वो कौन सी दी जाती है, that is your paracetamol. Generally जो आपको दवाई यहाँ पे यूज किया जाता है वो क्या यूज किया जाता है, आपका पैरासीटामोल यूज किया जाता है, ठीक है। एंड कुछ केसेस में अगर ज्यादा सीवियर हो गया है, अगर ज्यादा सीवियर dengue किसी को हो गया है, ज्यादा प्लेटलेट्स डाउन हो गया है, तो उस केस में क्या किया जाता है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है, क्योंकि प्लेटलेट्स का अमाउंट डिक्रीज हो गया है, प्लेटलेट्स का काउंट डिक्रीज हो गया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना पड़ेगा। एज वेल एज क्या करते हैं, इंट्रावेनस फ्लूइड देते हैं। इंट्रावेनस फ्लूइड सबको पता होंगे बेटा, जैसे जो आप बेसिकली इलेक्ट्रोलाइट्स आप बेसिकली यूज करते हो घर पे, आप इलेक्ट्रोलाइट्स पीते हो, कभी डायरिया हो गया, वॉमिटिंग हो गया, तो उस टाइम पे आप क्या यूज करते हो, इलेक्ट्रोलाइट्स यूज करते हो। तो ऐसे ही हम क्या यूज करते हैं, इंट्रावेनस फ्लूइड यूज करते हैं, ताकि डायरेक्टली वो उसके आपके ब्लड वेसल्स में जाए, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको किसमें दी जाती है, जब आपका सीवियर केस है, जब प्लेटलेट्स का अमाउंट बहुत ज्यादा डिक्रीज हो गया है और जब इंसान को बहुत ज्यादा वीकनेस आ जाती है, तब ये चीजें की जाती है, ठीक है। बेटा हमने दोनों चीजों के बारे में बात किया। अगर आप बेटा, अगर आप अपने मलेरिया की बात करो तो मलेरिया में क्या केवल आप प्लाज्मोडियम की बात करते हो, क्या आप वहां पे अपने एनाफिलीज मॉस्किटो की लाइफ साइकिल की बात नहीं करते हो? वहां पे भी तो हमें सब पढ़ना पड़ता है। इनफैक्ट आपकी एनसीईआरटी में ही गिवन है, आपका पूरा एनाफिलिस का भी पूरा दिया हुआ है, राइट, कि आपका कब आपका जो बेसिकली कब आपका uh, जो वेक्टर है, जो आपका पैथोजन है, कब वो आपका मेल जब वो मॉस्किटो के अंदर जाएगा, कब वो आपका ह्यूमन के अंदर जाएगा। तो यहाँ पे ह्यूमन के अंदर कब जा रहा है, जब आपका जो मॉस्किटो है जब वो आपका ह्यूमन का बाइट कर रहा है, राइट। तो ये कहीं ना कहीं आपके वही थोड़ा बहुत सिमिलर आपके मलेरिया की तरह ही है, बट यहाँ पे आपके जो बेसिकली अफेक्ट हो रहे हैं वो हमने आपको ऑर्गन्स बता दिए कि यहाँ पे कौन कौन से ऑर्गन्स आपके ज्यादा अफेक्ट होंगे, ठीक है। ओके, नाउ प्रिवेंशन की अगर हम बात करें तो एज वी ऑल नो हमने क्या बोला कि इसके लिए आपका सबसे ज्यादा फेवरेट चीज क्या है, पानी है। तो ऑब्वियस सी चीजें आप क्या करोगे, अपने आसपास पानी को इकट्ठा नहीं होने दोगे। एज सच इसका कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, तो प्रिवेंशन लेना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहाँ पे प्रिवेंशन लेना ज्यादा जरूरी है। तो आप पहले से पानी वगैरह इकट्ठा होने से रोकोगे, अपने आसपास कूड़ा इकट्ठा होने से रोकोगे, रैपेलेंट्स यूज करोगे, मॉस्किटो रैपेलेंट्स आप यूज करोगे, नेट यूज करोगे, तो ये सारे क्या है आपके यहाँ पे, they can be the precautions for your dengue virus और dengue fever, ठीक है। Good morning Ajit.
ओके, सो ये सारा आपका बेटा किसके रिगार्डिंग था, that is all related to your dengue fever, right. Now अब अगर हम बात करें बेटा तो आपका नेक्स्ट जो है वो कौन सा है आपका, that is the chikungunya disease. Next जो आपकी डिजीज है वो कौन सी आपकी, that is the chikungunya disease. तो अगर आप chikungunya की बात करो तो ये भी क्या है आपकी यहाँ पे, that is also your mosquito borne disease. Clean water में भी होता है बेटा। अगर आपका वाटर अगर काफी टाइम से वहां पे इकट्ठा है तो यस वहां पे ये हो सकता है। आप क्या करते हो अगर इन केस कभी होता है ना कि कुछ लोगों को शौक होता है, वो बेसिकली वो आ, वैसे वाले प्लांट्स यूज करते हैं घर में, जैसे बैम्बू प्लांट्स हो गया, मनी प्लांट हो गया, जिसमें वाटर वाले जो बेसिकली होते हैं, तो वहां पे आपको कुछ कुछ टाइम इंटरवल में उनका पानी फेंक के वापस नया पानी यूज करना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर भी ये क्या कर सकता है, अपने लार्वा को दे सकता है। तो आपको ये सारे प्रिकॉ-, ये सारे अपने जो प्रिकॉशंस हैं इनको ध्यान में लेके चलना चाहिए, ठीक है। Contamination area does not affect the stages of dengue. Uh, contaminated area does not affect the stages of dengue. Uh, बेटा आपका हमें क्वेश्चन समझ नहीं आया, एडिशन मतलब किस, कौन सा कॉन्टामिनेटेड एरिया की आप बात कर रहे हो? यस बेटा, ये दोनों क्या है, dengue and chikungunya, ये आपके न्यू टॉपिक्स हैं जो आपके human health and disease में एनएमसी ने ऐड किए हैं, राइट। वही हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे। ओके, नाउ नेक्स्ट डिजीज क्या है आपका यहाँ पे, that is your chikungunya. Chikungunya की अगर आप बात करो तो ये भी क्या है बेटा आपकी यहाँ पे, that is also your viral disease. And ये किसकी वजह से आपका स्प्रेड करती है, ये भी आपकी मॉस्किटोज की वजह से ही स्प्रेड करती है। यहाँ पे भी जो आपका जिनस है मॉस्किटो का वो कौन सा है आपका यहाँ पे, that is the Aedes mosquito. आपकी dengue and chikungunya same mosquito से स्प्रेड कर रही है, that is your Aedes mosquito. जो आपका मलेरिया है वो आपका डिफरेंट मॉस्किटो की स्ट्रेन से आपका, अ, स्प्रेड होता है, that is your Anopheles mosquito. तो इस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। dengue और chikungunya के लिए सेम आपका मॉस्किटो है, एडीज मॉस्किटो है, और मलेरिया के लिए आपका क्या था, एनाफिलीज मॉस्किटो था, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा बेसिकली ये कहीं ना कहीं किससे सिमिलैरिटी रखता है, आपका यहाँ पे वेक्टर सेम है, तो ये सिमिलैरिटी किसके साथ रखेगा आपका, dengue वायरस के साथ आपका ये सिमिलैरिटी रखता है। ये भी आपका वायरल डिजीज है, dengue भी आपका वायरल डिजीज था, दोनों का जो वेक्टर है वो भी आपका सेम है, that is your Aedes mosquito, right. यहाँ पे जो बेटा इन्फेक्शन का टाइम होता है वो आपका कितना टाइम होता है, that is your two to twelve days. यहाँ पे आपके सेकेंड डे के बाद आपको इफेक्ट शो होने स्टार्ट हो जाते हैं, जबकि अगर आप dengue की बात करो तो वहां पे सिक्स टू टेन डेज के बाद आपके इफेक्ट्स स्टार्ट होते थे, है ना, वहां पे सिम्टम्स आने सिक्स टू टेन डेज के बाद स्टार्ट होते थे, बट chikungunya में आपका टू टू ट्वेल्व डेज के बाद ही क्या स्टार्ट हो जाते हैं, आपके सिम्टम्स आने स्टार्ट हो जाते हैं, राइट।
तो यहाँ पे बेटा अगर हम chikungunya की बात करें तो chikungunya आपका कैसे स्प्रेड होगा, इससे आपका थोड़ा सा वो dengue वाला पॉइंट भी क्लियर हो जाएगा। वहां पे हमने सारी स्टेजेस आपके साथ पढ़ ली थी, यहाँ पे हम इसके अब आगे का मैकेनिज्म पढ़ेंगे कि कैसे ये आपका अफेक्ट करता है। तो बेटा बेसिकली जब आपका जो एडीज मॉस्किटो है, जब आपका फीमेल एडीज मॉस्किटो है, जब ये आपके इन्फेक्टेड पर्सन को बाइट करेगा तो जस्ट लाइक आपका मलेरियल पैरासाइट की तरह जो आपका dengue वायरस है वो, जो आपका chikungunya और जो dengue वायरस है वो भी किस में चला जाएगा, आपके एडीज मॉस्किटो में चला जाएगा, राइट। अब जब ये एडीज मॉस्किटो के अंदर जाता है, देन ये जब नॉर्मल पर्सन को आपका बाइट करेगा तो ये इसको स्प्रेड करेगा, आपके नॉर्मल पर्सन को ये इसके साथ इन्फेक्ट कर देगा, राइट। तो ये जो वायरस है ये कहाँ रहेगा बेटे, बेटा बेसिकली आपकी ये कहाँ रहता है, उसकी ग्लैंड्स के अंदर रहता है। ये बेसिकली किस पे अफेक्ट शो करता है, ग्लैंड्स पे करता है। यहाँ जो डिफरेंस आता है वो कहाँ आता है, आपकी ग्लैंड्स के अंदर आता है कि यहाँ पे जो वायरस है वो कहाँ ट्रेवल करता है, पर्सन की ग्लैंड्स में आपका ट्रेवल करता है, डिफरेंट ग्लैंड्स में जाता है, देन उसकी ब्लड स्ट्रीम में जाएगा एंड ये क्या करता है, inflammation of the blood vessels करता है। यहाँ पे जो इफेक्ट कर रहा है ये किसको इफेक्ट कर रहा है, आपकी ब्लड वेसल्स को इफेक्ट कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपने बोला ना कि आपकी क्या हो रही है, ब्लड सेल्स डाउन हो रही है, आपकी प्लेटलेट्स डाउन हो रही है, तो यहाँ पे ये किसको इफेक्ट करेगा, आपकी ब्लड वेसल्स को इफेक्ट करेगा, उनका इन्फ्लामेशन करेगा ताकि वहां पे क्या हो, स्वेलिंग हो और लीकेज हो, right. Uh, does the harmful organism like fungus etc which are present in the contaminated does not affect the larva of the dengue? नहीं बच्चा, वो आपके dengue के लार्वा को इफेक्ट नहीं करते हैं। बेसिकली आपने तो एक और चीज बोली थी ना कि जो आपका dengue का लार्वा है वो आपका किस पे आपका फीड करता है, that will feed upon the aquatic bacteria. वो आपका किस पे फीड करता है, आपके एक्वेटिक बैक्टीरिया पे फीड करता है, ठीक है। और अगर आप बेटा अपने फंगस की बात करो तो फंगस आपको कहाँ मिलता है, अपने पूरे एनवायरनमेंट में मिलता है। जो उसके स्पोर्स होते हैं वो आपको ह्यूमिड वाले एरिया में ज्यादा मिलते हैं। आप जनरली ऐसा नहीं बोलते कि वो वाटर में प्रेजेंट है, आप कहाँ बोलते हो वो आपके मॉइस्चर में प्रेजेंट है, ठीक है, ओके। इसके अलावा बेटा अगर हम chikungunya वायरस की बात करें तो ये किसको इफेक्ट करेगा, ये आपके जॉइंट्स को अफेक्ट करता है, आपकी मसल्स को इफेक्ट करेगा, स्किन को करेगा एंड बहुत रेयर केसेस में ये किसको अफेक्ट करता है, आपकी liver, kidney, eyes and central nervous system को करता है। मेन जो इसके फेवरेट ऑर्गन्स है, जो इसकी मेन फेवरेट साइट्स है इन्फेक्ट करने के लिए, वो कौन सी है बेटा, आपकी आपके जॉइंट्स है, मसल्स है, आपकी स्किन है, ये सबसे ज्यादा इनको ही इन्फेक्ट करता है, ठीक है।
इसके अलावा ये क्या करता है बेटा, जब ये मसल्स को इन्फेक्ट करेगा, जैसा कि हमने बोला कि इसका क्या है आपका फेवरेट साइट कौन सा है, आपका मसल सेल है, राइट। तो जब ये आपकी मसल सेल को इन्फेक्ट करता है देन ये क्या करता है आपका बेसिकली रिप्रोड्यूस करता है। जैसे ये मसल सेल में जाएगा, मसल सेल में जाके ये क्या करता है आपका रिप्रोडक्शन करता है। गुड मॉर्निंग मुस्तफा। तो आपने जैसे अभी अपना, जैसे अभी किसी का क्वेश्चन आया था, आई थिंक एडिशन ने ही क्वेश्चन पूछा था कि इसकी लाइफ साइकिल में क्या होगा। तो लाइफ साइकिल में बेटा क्या था कि आपका जो वायरस था वो किसमें गया, आपके बेसिकली मॉस्किटो में गया। मॉस्किटो से वो आपका पर्सन में आया, उसकी ब्लड वेसल्स में गया, वहां पे उसने स्वेलिंग किया। देन उसके बाद वो कहाँ जाता है, आपकी मसल्स के अंदर जाता है, जहां पे ये क्या करेगा, अपना रिप्रोडक्शन करेगा, जहां पे ये क्या बनाएगा, अपनी प्रोजेनीज का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। ये आपके वहां पे मलेरियल पैरासाइट से थोड़ा सा यहाँ पे आपका डिफरेंस आएगा, ठीक है। देन ऑब्वियस ही चीजें, अगर रिप्रोडक्शन कर रहा है ये अपने ऑफ स्प्रिंग्स को बनाएगा और ये फिर क्या करेगा, नई साइट को जाके आपका इन्फेक्ट करेगा, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे आपके सिम्टम्स की बात करें कि आपके chikungunya में क्या-क्या सिम्टम्स होंगे, तो जैसा हमने बोला ये बेसिकली काफी सिमिलैरिटी रखता है आपके dengue फीवर के साथ, ये काफी ज्यादा सिमिलर है आपके dengue फीवर के साथ। यहाँ पे बेसिकली क्या होगा आपका, अगर आप यहाँ पे इलनेस की बात करो तो बेसिकली यहाँ पे आपका टू टू ट्वेल्व डेज से आप यहाँ पे क्या लेके चल सकते हो, अपनी रेंज लेके चल, चल सकते हो कि टू टू, ये क्या करेगा, टू टू ट्वेल्व डेज में आपको इन्फेक्ट करेगा, आपके अंदर सिम्टम्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। और इन सिम्टम्स में क्या क्या आएगा कि आपको क्या आएगा, सडन क्या आएगा, यहाँ पे हाई फीवर आएगा, एकदम से फीवर स्टार्ट हो जाएगा, जॉइंट को अफेक्ट कर रहा है तो जॉइंट में पेन हो जाएगा, हेडेक होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका क्या होता है, फीवर अगर तेज आता है तो ऑब्वियस सी चीज है हेडेक वहां पे एक सिम्टम आता ही आता है, ठीक है। इसके अलावा क्या करता है आपका यहाँ पे, ये क्या करता है, मायल्जिया। मायल्जिया का मतलब क्या है, इन्फ्लामेशन इन मसल्स। ये मसल्स को भी इन्फेक्ट कर रहा था तो ये क्या करेगा, इन्फ्लामेशन इन मसल्स करेगा। कंजक्टिवाइटिस करेगा, मतलब हमारी आई को भी अफेक्ट करेगा। इसके अलावा नोजिया, वॉमिटिंग, रैश, ये सारे क्या है आपके यहाँ पे, they are the different symptoms of your chikungunya, ठीक है। यस बच्चा, ठीक है, यस, chikungunya आपका किसमें होगा, मसल सेल्स में होगा, ठीक है। आपका जो dengue है वो मेनली क्या कर रहा है, ब्लड प्लेटलेट से रिलेटेड है। वो मेनली आपका किसको इन्फेक्ट कर रहा है, आपकी बोन मैरो को कर रहा है। वो आपकी बोन मैरो अफेक्ट करता है ताकि वहां पे ज्यादा प्लेटलेट्स आपकी नहीं बन पाए, राइट। और जो आपका chikungunya है वो आपका किसको मेजरली अफेक्ट करता है, आपकी मसल सेल्स को करता है, जहां पे ये क्या करेगा, आपका रिप्रोडक्शन करेगा, ठीक है, ओके।
एंड अब अगर आप अपने यहाँ पे सिम्टम्स की, अगर आप अपने डायग्नोस्टिक, डायग्नोस्टिक टेस्ट की बात करो कि आप chikungunya को कैसे डायग्नोस कर सकते हो, यस बेटा इट कैन स्प्रेड। तो अगर आप अपने डायग्नोस्टिक टेस्ट की बात करो तो इसके डायग्नोस्टिक के लिए कौन सा टेस्ट है बेटा आपका यहाँ पे, that is the ELISA test. यहाँ पे भी आप कौन सा टेस्ट यूज करते हो, एलाइजा टेस्ट यूज करते हो। एलाइजा तो बेटा आपको पता होगा ना, एलाइजा आपने और किस डिजीज के केस में यूज किया था, बहुत कॉमन डिजीज है जिसके केस में आप एलाइजा यूज करते हो, किसी को याद है? और भी कोई एक बहुत कॉमन डिजीज है जिसके केस में आप एलाइजा टेस्ट को यूज करते हो, जल्दी से बताओ चार्ट सेक्शन में कौन सी ऐसी दूसरी डिजीज है जिसके केस में आप एलाइजा यूज करते हो? यस yes, वो कौन सी है बेटा आपकी यहाँ पे, that is the AIDS, right. वो आपकी कौन सी है आपकी यहाँ पे, that is the AIDS, right. आपका जो एलाइजा है वो आप किसके केस में यूज करते हो, एड्स के केस में यूज करते हो, एज वेल एज आप उसको किसके केस में यूज करते हो, chikungunya के केस में यूज करते हो, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे आप क्या यूज कर रहे हो, एलाइजा टेस्ट को यूज कर रहे हो फॉर इट्स कंफर्मेशन। एंड यहाँ पे आप कौन सी आप यहाँ पे कौन सी एंटीबॉडीज को चेक करते हो, आपकी आईजीएम एंटीबॉडीज को। यहाँ पे जो स्पेसिफिकली आपकी जो एंटीबॉडी प्रेजेंट है वो कौन सी है आपकी, that is the IgM antibody. IgM antibody क्या है आपको, आपको पता है ना आपकी बॉडी में different types of antibody present होती है, IgA antibody, IgG antibody, IgE antibody. ऐसे ही कौन सी आपकी यहाँ पे आईजीएम एंटीबॉडी है जिसकी वजह से आप यहाँ पे क्या करते हो, ये आपके डायग्नोसिस में आपका यूज होता है, ठीक है। एंड अगर आप यहाँ पे कॉम्प्लिकेशंस की बात करो कि आपके chikungunya के क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं अगर आपने उसको टाइमली ट्रीट नहीं किया, तो यहाँ पे कौन से कॉम्प्लिकेशंस आपके आ सकते हैं, तो यहाँ पे क्या आ सकता है आपका न्यूरोलॉजिकल इम्बैलेंस आ सकता है, ये आपके नर्वस सिस्टम को इन्फेक्ट कर रहा है तो न्यूरोलॉजिकल इम्बैलेंस आ सकता है। इसके अलावा सीजर्स आ सकते हैं। सीजर्स आप सबने पढ़ा होगा कि मसल्स में क्या होते हैं, सडन आपके क्या आते हैं वहां पे इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस आती है, सडन आपके क्या होते हैं वहां पे एक्टिविटी होती है, राइट। इसके अलावा मायोकार्डिटिस हो सकती है, मतलब जो आपकी हार्ट मसल्स है उनमें आपका इन्फ्लेमेशन हो सकता है। अपार्ट फ्रॉम दिस यहाँ पे आपकी आई डिजीज हो सकती है। कुछ केसेस में ये क्या कर सकता है, जॉन्डिस भी कॉज कर सकता है, क्योंकि आपने कहा था कि जनरली तो ये मसल एंड जॉइंट को आपका इन्फेक्ट कर रहा है, बट रेयरली आपका किसको इन्फेक्ट करता है, आपकी लीवर एंड किडनी को भी करता है, राइट। तो यहाँ पे ये क्या कर सकता है, आपका जॉन्डिस कर सकता है। इसके अलावा आपकी किडनी डिजीज, आपकी किडनी डिजीज कर सकता है, रेनल डिजीज कर सकता है। तो ये सारे क्या है आपके यहाँ पे, they are the complications of the chikungunya, है ना। ये क्या है आपके यहाँ पे, chikungunya के कॉम्प्लिकेशंस है, ठीक है।
एंड नाउ अब अगर हम यहाँ पे ट्रीटमेंट की बात करें तो बेटा जस्ट लाइक dengue इसका भी कोई अभी प्रॉपर ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। बेसिकली यहाँ पे भी क्या यूज किया जाता है, अगर आप पेन किलर की बात करो तो आपका यहाँ पे क्या यूज किया जाता है, पैरासिटामोल प्रेफर की जाती है। वाई आपका जो फीवर है और पेन के लिए क्या दिया जाता है, आपका पैरासिटामोल दिया जाता है। एंड इसके अलावा आप क्या दे सकते हो, इंट्रावेनस फ्लूइड दे सकते हो, जस्ट लाइक your dengue. आप यहाँ पे क्या यूज कर सकते हो, इंट्रावेनस फ्लूइड दे सकते हो जो आपके इलेक्ट्रोलाइट्स है। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखना, ये भी इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। एज वेल एज आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, ब्लड ट्रांसफ्यूजन कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे ब्लड लॉस भी है, राइट। तो उसके केस में आप क्या करोगे, यहाँ पे ब्लड ट्रांसफ्यूजन का यूज करोगे। एंड now अगर हम प्रिवेंशन की बात करें बेटा, तो prevention just like your dengue, आपका ये मॉस्किटो बॉर्न डिजीज है, आपकी ये मॉस्किटो की वजह से हो रही है, वेक्टर आपका मॉस्किटो है, तो आप क्या करोगे, पानी वाली जगह जो आपका बेसिकली जो घर में पानी इकट्ठा हो रहा है उसको प्रिवेंट करोगे, उसको वहां पे होने से रोकोगे, राइट। इसके अलावा आप मॉस्किटो रैपेलेंट्स का यूज करोगे। बेसिकली uh, क्या बोला जाता है, फुल स्लीव्स के क्लोथ्स पहनो, अगर मॉस्किटो ज्यादा है तो फुल स्लीव्स के क्लोथ्स पहनो। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस क्या कर सकते हैं हम, इंसेक्टिसाइड्स वगैरह का भी यूज कर सकते हैं। आपने देखा होगा बेटा आजकल क्या हो रहा है, आज का जो टाइम, जैसे हमने स्टार्टिंग में ही बोला, अभी dengue एंड chikungunya काफी ज्यादा स्प्रेड हो रहा है, सबसे ज्यादा तो dengue स्प्रेड हो रहा है इस टाइम पे, राइट। तो इस टाइम पे क्या यूज किया जाता है, आपने देखा होगा आपकी जो पूरी कॉलोनी है वहां पे वो जो मॉस्किटो वाला आपका वो चलता है, राइट, वो जो केमिकल यूज किया जाता है, जो धुआं यूज किया जाता है एक तरह से, तो वो इस टाइम पे काफी ज्यादा यूज किया जाता है, that is your insecticide, जो मॉस्किटो को प्रिवेंट करता है। बट ये भी पूरा आपका यहाँ पे प्रिवेंटिव मेजर एक तरह से कंप्लीटली नहीं है, उसके बाद भी आपको मॉस्किटोज दिख जाते हैं, है ना। तो ये क्या है आपके यहाँ पे सेवरल प्रिवेंटिव मेजर्स है to check your chikungunya and your dengue mosquito, क्योंकि दोनों का क्या है आपका यहाँ पे सेम है, ठीक है। ओके, तो ये क्या थी बेटा आपकी यहाँ पे आपकी दो डिजीज थी जो आपके एनएमसी ने ऐड की थी, dengue and the chikungunya. Dengue and chikungunya दोनों ही आपकी वायरल डिजीज है, दोनों का ही जो आपका वेक्टर है वो कौन सा है आपका यहाँ पे, that is the female Aedes mosquito. दोनों का ही जो वेक्टर है वो आपका फीमेल एडीज मॉस्किटो है। दोनों की लाइफ साइकिल आपकी सेम होगी बेटा, क्योंकि दोनों का वेक्टर सेम है। बस क्या होगा, जो chikungunya है वो मेजरली आपका किसको इन्फेक्ट करेगा, आपकी मसल्स को करेगा। जो आपका बेसिकली रिप्रोडक्शन हो रहा है वो आपके ब्लड में भी होगा, जो आपका बेस, आपका जो वायरस है वो अपना जो रिप्रोडक्शन करेगा वो आपके ब्लड में भी करेगा एज वेल एज मसल्स के अंदर भी करेगा, राइट। जैसे आपने मलेरिया में एनाफिलिस में पढ़ा था वैसा ही कहीं ना कहीं है, बस थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है यहाँ पे ऑर्गन्स में, यहाँ जो आपके साइट है वो आपके यहाँ पे डिफर हो जाती है, ठीक है। तो ये बेटा I know ये थोड़ा सा आपके लिए नया टॉपिक था, ये अभी तक आपने नहीं पढ़ा था, अभी तक ये हमारे सिलेबस में कभी था ही नहीं, है ना। सडनली ये आपका ऐड हुआ है। कुछ चीजें अभी हो सकता है कि फर्स्ट टाइम में हमें कुछ चीजें समझ नहीं आ रही हो, कुछ टाइम में अभी ऐसा हो सकता है कि कुछ चीजें नहीं समझ आ रही हो, क्योंकि फर्स्ट टाइम आप इस चीज को पढ़ रहे हो, फर्स्ट टाइम आप इस टॉपिक को थोड़ा डिटेल में जाके पढ़ रहे हो। तो आपको क्या करना है, क्लास के बाद वापस से एक बार नोट्स को देखना है। नोट्स आप लोगों को मिल जाएंगे ये सारे, आपको नोट्स को देखना है। एंड then इससे रिलेटेड जो आपके तीन टॉपिक एनएमसी ने zoology में आपके ऐड किए थे, आपका फ्रॉग, dengue and chikungunya, इन तीनों से रिलेटेड हम आपके साथ क्वेश्चंस को रिपीट, आपके साथ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे कि इन तीनों टॉपिक पे आपके कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, आपसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये थोड़े नए टॉपिक है तो हो सकता है यहाँ पे हमें दिक्कत आए, हमें नहीं समझ आए कि कैसे क्वेश्चंस हमें सॉल्व करने हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस भी हम आपके साथ प्रैक्टिस करेंगे, तो उसकी टेंशन आप लोग मत लीजिएगा। लाइफ साइकिल, बेटा आपका लाइफ साइकिल क्या है अगर आप अपने वायरस की बात करो, देखो सिंपल सी चीज है आपका बेटा, नोट्स आपके या तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, ठीक है, और या तो अभी पिन कर देंगे आपके पास, कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे। आपने बेटा क्या बोला कि अगर आप अपने dengue और अपने chikungunya की बात करो, दोनों वायरल डिजीज है, एक dengue वायरस की वजह से हो रहा है, एक chikungunya वायरस की वजह से हो रहा है। दोनों का जो वेक्टर है वो क्या है आपका वहां पे, that is your Aedes mosquito. दोनों का वेक्टर क्या है आपका, एडीज मॉस्किटो है। अब ये जो एडीज मॉस्किटो है, अब कोई इन्फेक्टेड पर्सन को जब किसी आपका बेसिकली कभी आ, जब किसी मॉस्किटो ने बाइट किया, इन्फेक्टेड पर्सन को जब आपके मॉस्किटो ने बाइट किया, तो ये उसके अंदर चला गया, उसकी सलाइवरी ग्लैंड में चला गया, है ना। पहले तो उसके इंटेस्टाइन में जाएगा, देन उसके इंटेस्टाइन से किस में जाएगा, उसकी सलाइवरी ग्लैंड में जाएगा, ताकि जब वो नए पर्सन को बाइट कर सके तो वो उसमें इस वायरस को अपना इंसर्ट कर सके, राइट। तो वो उसकी सलाइवरी ग्लैंड में है। अब जब उस मॉस्किटो ने किसी हेल्दी पर्सन को बाइट किया तो क्या हुआ, ये जो वायरस है, आइदर आप dengue वायरस की बात करो चाहे आप chikungunya वायरस की बात करो, वो किस में चला जाएगा, आपके पर्सन के ब्लड में चला जाएगा, वो हेल्दी पर्सन के ब्लड में चला जाएगा, राइट। अब जब आपने dengue की बात करी, पहले अगर आप dengue की बात करो तो वो क्या करता है, उसकी जो ब्लड वेसल्स है, ब्लड वेसल्स में रिप्रोडक्शन करेगा, वहां पे इन्फ्लामेशन करेगा, जिसकी वजह से जो ब्लड वेसल्स है वो क्या हो जाएंगी, रप्चर हो जाएंगी, आपकी जो प्लेटलेट्स है वो रप्चर हो जाएंगी और आपकी बॉडी में प्लेटलेट्स का जो अमाउंट है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा।
एज वेल एज ये दूसरा किसको अफेक्ट करता है, आपकी बोन मैरो को करता है। ये क्या करेगा, बोन मैरो में भी जाके आपका क्या करेगा, उसको रप्चर करवाएगा ताकि वहां पे नई प्लेटलेट्स और नई ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन ना हो सके। तो वो तो किससे रिलेटेड था, dengue से रिलेटेड था। अब ऐसी अगर आप chikungunya की बात करो तो chikungunya में भी पहले आपका जो रिप्रोडक्शन हो रहा है ब्लड में हो रहा है, ऑफ स्प्रिंग काफी ज्यादा बन रहे हैं। देन ये इसके बाद जाके किसको अफेक्ट करता है, आपकी मसल सेल्स को करता है। ये मसल सेल्स में जाके क्या करेगा, रिप्रोडक्शन करेगा, ऑफ स्प्रिंग के नंबर बढ़ाएगा और फिर आपकी जो बाकी की सेल्स है बॉडी में उनको इन्फेक्ट करता है। तो जनरली chikungunya में आपने क्या कहा था कि जो आपके प्राइमरी साइट है, जो इन्फेक्शन के प्राइमरी साइट है, वो कौन से थे, आपकी मसल सेल्स थी, जॉइंट्स थी और स्किन थी। जो प्राइमरी टारगेट ऑर्गन है वो तो ये तीनों है, राइट। बट अगर आपने टाइमली इसको ट्रीट नहीं किया, अगर उसके बहुत सारी प्रोजेनी अगर बॉडी में बन गई, बहुत सारे ऑफ स्प्रिंग बॉडी में बन गए, तो वो और किसको इन्फेक्ट करेगा, आपके लीवर को इन्फेक्ट कर सकता है, जिसकी वजह से जॉन्डिस हो सकता है, लीवर डैमेज हो सकता है। आपकी किडनी को इन्फेक्ट करेगा, ये किडनी में भी जाएंगे, वहां भी रिप्रोडक्शन करेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, किडनी आपकी डैमेज हो जाएगी। एंड इसके अलावा किसको करेगा वो आपके बेसिकली, अ, किडनी हो गया, लीवर हो गया, और इसके अलावा आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को करेगा, आपके ब्रेन को भी अफेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये इन शॉर्ट आपका पूरा का पूरा लाइफ साइकिल था, ठीक है। सो आई होप आप सबका क्लियर होगा ये। तो अब हम मिलेंगे आपके दो बजे के सेशन में, वहां पे हम आपके साथ जो ह्यूमन फिजियोलॉजी का यूनिट है उसमें जो आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जो आपके काफी ज्यादा रिपीट होते हैं, जो आपके काफी सारे रिपीटेड क्वेश्चंस है, उनको आपके साथ डिस्कस करेंगे, ताकि ह्यूमन फिजियोलॉजी ना बिल्कुल आपके फिंगर टिप्स पे तैयार हो जाए, आपको पता चल जाए कि कैसे क्वेश्चंस हमारे पास आते हैं, ठीक है। लीवर एंड किडनी, यस बच्चा, लीवर एंड किडनी chikungunya के केस में है, अगर कॉम्प्लिकेशंस बढ़ जाए, अगर आपने उसको टाइमली ट्रीट नहीं किया तो वहां पे आपका liver, kidney and central nervous system भी अफेक्ट हो सकता है, ठीक है। चलिए तो अब मिलते हैं हम अपनी दो बजे की क्लास में आपके ह्यूमन फिजियोलॉजी यूनिट के साथ। चलिए, thank you so much everyone.